इस वीडियो में हम देखेंगे cording विद सीक्विन मोटिफ कैसे यूज करते हैं। पहले हम लाइन ड्रॉ करेंगे। स्टाइल में राउंड वन करके motif आता है वो सिलेक्ट करेंगे। जितना मिलीमीटर का motif चाहिए उतना स्टिच लेंथ रखना है। हमने सिक्स मिलीमीटर स्टिच लेंथ रखा है। हम इसका स्टार्ट और एंड पॉइंट जॉइंट कर देंगे। अब इसमें पहले ट्रैवल रन चलेगा। हमें ट्रैवल रन में भी ये motif चाहिए। एडवांस प्रॉपर्टी में जाकर back track mirror option on कर देंगे। इससे ट्रैवल रन में भी यही motif आएगा। cording की डिज़ाइन में ये नहीं चलता है, उसमें सर्कुलर पैटर्न में चलना चाहिए। उसके लिए हम मिरर ऑल्टरनेटिव motif का ऑप्शन ऑन करेंगे। यहाँ पर हमारा motif ऑल्टरनेटिव चलने लगा है। इसके अंदर देखते हैं स्टिच लेंथ कितने मिलीमीटर की है। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं 2.27 मिलीमीटर आ रहा है, जो cording में नहीं चलता है। इसके लिए हम यूज motif स्टिच लेंथ का ऑप्शन ऑन करेंगे। जितनी स्टिच लेंथ हमें चाहिए वो यह motif स्टिच लेंथ में रख देंगे। स्टिच अप्लाई हो गई है, लेकिन cording में जो गोलाई चाहिए वो नहीं आ रही है। इसके लिए एडवांस प्रॉपर्टी में जाकर लिमिट स्पाइरल टर्न्स और इक्वल motif सेगमेंट्स ऑन कर देंगे। इस तरह हम cording का motif बना सकते हैं। इसके अंदर सीक्विन अप्लाई करने के लिए इसी motif को कॉपी पेस्ट करेंगे। स्टाइल में जाकर मिडल पॉइंट सीक्विन सिलेक्ट करेंगे, बाकी के सभी ऑप्शन ऑफ कर देंगे जो cording के लिए ऑन किया था। सीक्विन की प्रॉपर्टी ओपन करके सीक्विन ऑन कर देना है। अभी यहाँ पर motif कंप्लीट हो गया है, इसमें हम दूसरे सीक्विन भी ऐड कर सकते हैं। सीक्विन की प्रॉपर्टी में जाकर हमने ए बी सीक्विन सिलेक्ट कर लिया है।